दोस्तों, अगर आप एक सरकारी कर्मचारी है या फिर जो है सरकारी कर्मचारी बनने जा रहे हो तो आपके मन में एक डाउट ज़रूर उठा होगा कि मेरी जो सैलरी है वो हर वर्ष कितनी बढ़ जाएगी। कहने का मतलब जैसे कि जो सैलरी है अभी मान लेते हैं कि इनिशियल मेरे को तीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं, तो एक साल के बाद में अगले साल में जब मैं प्रवेश करूँगा तो मेरे को जो है कितना अमाउंट यहाँ पे पर मंथ मिल जाएगा। यानी सीधी सीधी मैं बात करूँ तो एक साल के अंदर कितनी सैलरी बढ़ जाती है goverment कर्मचारी की, उसके रिगार्डिंग अपन इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही दोस्तों सैलरी जो है कितने समय में डबल हो जाती है, कितने टाइम में डबल हो जाती है, वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा और विद प्रूफ जो है मैं आपको ये डिटेल से इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूँ कि सैलरी जो है आपकी एक साल में जो बढ़ती है वो दो तरीके से बढ़ती है। दो तरीके में एक तो आता है कि आपका जो है इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट जो होता है जो साल में एक बार लगता है दोस्तों इंक्रीमेंट, और दूसरा जो होता है da होता है। अब देखिए इंक्रीमेंट जो है एक साल में आपका एक ही बार लगेगा और इंक्रीमेंट में जो है आपकी basic जो सैलरी होगी, basic सैलरी अगर आप नहीं जानते हो, basic salary pay level pay band के ऊपर, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके देख सकते हो कि basic सैलरी जो है उससे सैलरी कैसे अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इंक्रीमेंट से जो है आपकी basic सैलरी तीन परसेंट बढ़ती है। अब देखिए दोस्तों, basic pay तो बढ़ती बढ़ती है, लेकिन अलाउंसेज जो है, सारे अलाउंसेज जो हैं वो आपके basic के ऊपर ही लगते हैं। यानी आपकी अगर basic बढ़ेगी तो आपके जो अलाउंसेज है वो भी बढ़ेंगे। सपोज that मान लेते हैं कि किसी एम्प्लॉय की इनिशियल बीस हज़ार रुपये उसकी, अ, जो है basic है। अब जो है उसकी मान लेते हैं कि इक्कीस हज़ार, मतलब बीस हज़ार आठ सौ या इक्कीस हज़ार मान लेते हैं अपन, इक्कीस हज़ार के जो है उसके इंक्रीमेंट के बाद में basic हो जाती है। अब यहाँ पे जो भत्ते लग रहे थे जैसे कि एच आर ए हो गया या फिर जो है da हो गया, नाइट ड्यूटी हो गया, ओवर टाइम हो गया, तो सारे जो भत्ते होते हैं वो basic पे डिपेंड करते हैं। अब सपोज that मैं एच आर ए का एग्जांपल लेता हूँ, तो दो अगर एच आर ए अगर पहले अपन निकालेंगे तो दो हज़ार के ऊपर निकलेगा। मान लेते हैं दस परसेंट एच आर ए है तो यहाँ से जो एच आर ए निकल के आएगा वो अपने पास में दो हज़ार आएगा। और अब जो है इंक्रीमेंट के बाद में जो एच आर ए मिलेगा वो आपके पास में इक्कीस सौ रुपये आएगा। कहने का मतलब यहाँ से आप एक चीज़ समझ गए होंगे कि basic pay अगर बढ़ती है तो basic pay के साथ में सारे जो अलाउंसेज जो basic के ऊपर डिपेंड करते हैं वो चाहे आपका एच आर ए हो, da हो या फिर जो है O T and D A, वो सारे कुछ अलाउंसेज भी यहाँ पे बढ़ेंगे। मैं आपको इनके विद प्रूफ भी आपको भी बताने वाला हूँ। इसके बाद में दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इंक्रीमेंट जो है साल में आपका जो है या तो एक जुलाई को बढ़ेगा या फिर जो है एक जनवरी को बढ़ेगा, है ना। जिसका एक जनवरी को बढ़ जाएगा उसका जुलाई में नहीं बढ़ेगा, जिसका जुलाई में बढ़ जाएगा वो उसका जनवरी में नहीं बढ़ेगा। ये कैसे डिसाइड होता है? ये डिसाइड होता है आपकी ज्वाइनिंग के ऊपर। डेट ऑफ अपॉइंटमेंट जो होता है, अगर एक जनवरी से पहले पहले आपने छः महीने कंप्लीट कर लिए तो आपका एक जनवरी को इंक्रीमेंट लगेगा, और एक जुलाई से पहले अगर आपने छः महीने कंप्लीट कर लिए तो आपका इंक्रीमेंट जो लगेगा एक जुलाई को लगेगा, साल में एक बार लगेगा। इसके बाद में दोस्तों da, सेकंड जो होता है वो da की वजह से जो है आपकी सैलरी यहाँ पे बढ़ती है। देखिए कैसे, यहाँ पे जो da होता है, एक तो da सीधा सीधा increase हो जाता है, उससे बढ़ जाती है। जैसे कि मान लेते हैं da अभी जो है 42% और जुलाई का जो है ड्यू है। अब 42 से जो है अब 46 होने जा रहा है, यानी कि 4% यहाँ पे बढ़ जाएगा da। तो 4% एक तो सीधी सीधी बढ़ोतरी यहाँ पे da में बढ़ोतरी हो गई। अब जो da के ऊपर मतलब da पे डिपेंड जो अलाउंसेस करते हैं वो भी उनकी वजह से भी सैलरी यहाँ पे बढ़ेगी। जैसे कि मैं बात करूँ टीपीए, टीपीए जो होता है वो 1800 प्लस da मिलता है या 3600 प्लस da मिलता है। तो जो एक्स क्लास सिटी होती है उसमें 3600 और प्लस इसका जो इसके ऊपर जो da लगेगा उतना मिलेगा। अब मान लेते हैं पहले 42% da था तो इसका 3600 का, अ, 3600 और इसका 42% और इसमें ऐड कर लेंगे, इतना मिल रहा था। और अब जो da जो है 46% हो गया, तो अब जो है 3600 का जो है यहाँ पे ये 4% और वृद्धि हो जाएगी 3600 रुपये में। तो इसका मतलब टीपीए भी आपका बढ़ जाएगा। इसके बाद में दोस्तों आपका जो नाइट ड्यूटी अलाउंस होता है एनडीए, वो भी आपका da पे डिपेंड करता है। कैसे उसका फॉर्मूला होता है, basic plus DA upon two hundred। ये 6 घंटे की नाइट आती है, जैसे जैसे da बढ़ेगा, जैसे जैसे basic बढ़ेगी, आपका जो है नाइट ड्यूटी अलाउंस भी यहाँ पे बढ़ेगा। इसी प्रकार आपका जो ओवर टाइम है, अगर railway वगैरह में कई सारे सेक्टर ऐसे होते हैं ओवर टाइम होता है, तो उसकी वजह से भी आपके जो है यहाँ पे अलाउंसेस बढ़ेंगे। तो कहने का मतलब यहाँ से आप सीधा सीधा समझ गए होंगे कि इंक्रीमेंट से कैसे सैलरी बढ़ रही है, da से कैसे सैलरी आपकी बढ़ती है। da आपका साल में दो बार बढ़ता है, एक आपका 1 जनवरी को बढ़ता है, दूसरा 1 जुलाई को बढ़ता है। 1 जनवरी वाला जो है मार्च में अनाउंस होता है, अप्रैल की सैलरी में विद एरियर आपको मिलने लग जाता है। इसी प्रकार जुलाई वाला जो है सितंबर में अनाउंस होता है और अक्टूबर की सैलरी में विद एरियर आपको यहाँ पे मिलने लग जाता है। हालांकि अभी जो है 2023 में ऐसा नहीं हुआ है, अभी 2000 अक्टूबर में ये जो है अ, अक्टूबर के अंदर ही अनाउंस होगा और अक्टूबर की सैलरी में एरियर के साथ में आपको सैलरी यहाँ पे मिल जाएगी। तो ये आपको यह चीज़ समझ में आ गई होगी कि सैलरी जो है किसी किसी हिसाब से यहाँ पे बढ़ती है। अब देखिए दोस्तों आगे बात करते हैं। देखिए इंक्रीमेंट का और समझ लीजिए, जैसे मैंने बता दिया 3% के आपका जो मूल वेतन होगा उसमें बड़ी बढ़ोतरी हो जाएगी और सारे कुछ अलाउंसेज जो है आपके बढ़ जाएंगे जो basic के ऊपर डिपेंड करते हैं। इसी प्रकार महंगाई भत्ता जो होता है आपकी AICPIN की रिपोर्ट पे आधार पे बनता है। उसके ऊपर मैंने कई सारे वीडियोज़ वगैरह बना रखे हैं। 2024 में कितना da एक्सपेक्टेड है वो भी, उसका भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक वगैरह मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके देख सकते हो। तो ये अपने da और आपका इंक्रीमेंट की बात हो गई। अब दोस्तों ये जो है, अब ये मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि da पे जो जो चीज़ें डिपेंड करेगी, चाहे वो नाइट ड्यूटी अलाउंसेज हो, टीपीए हो और, और कोई अदर भी कोई अलाउंसेज है, तो वो सभी अलाउंसेज में बड़े बढ़ोतरी होगी, तो उससे जो है आपकी ग्रोस सैलरी में भी बढ़ोतरी हो जाएगी। अब मैं जो है यहाँ पे केंद्रीय कर्मचारियों, सभी केंद्रीय कर्मचारियों की बात कर रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे सभी केंद्रीय कर्मचारियों को तो नाइट ड्यूटी अलाउंस नहीं मिलता है, ओटी वगैरह नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जनरल ये चीज़ें तो सभी एम्प्लॉय को मिलेगी ही मिलेगी, basic DA, HRA, TPA. तो इन्हीं को आधार मान के मैंने यहाँ पे सैलरी में जो है विदाउट इंक्रीमेंट और इंक्रीमेंट के बाद में कितनी सैलरी आपकी बढ़ जाएगी वो विद प्रूफ मैंने आपको यहाँ बताया है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है कि railway के अंदर एक सीसीटीसी की पोस्ट होती है जिसका grade pay होता है 2000 और level 3 की ये पोस्ट है, है ना। और इसमें जो है basic रहता है आपका इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये basic मूल वेतन जो इक्कीस हज़ार सात सौ फिक्स है। अगर level सीसीटीसी या 2000 ग्रेड की किसी भी जॉब में आप इनिशियल ज्वाइन करते हो तो आपको इक्कीस हज़ार सात सौ basic दिया जाएगा। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे da जो है अभी यहाँ पे मान लेते हैं दोस्तों, वैसे तो 42% है लेकिन इसका ड्यू है जुलाई से, तो मैंने यहाँ पे 46% जो है da यहाँ पे लिया है। तो 46% da के आधार पे नौ हज़ार नौ सौ बयासी रुपये यहाँ पे da हो गया। एच आर ए आपका, एच आर ए देखिए अभी जो है नौ अट्ठारह सत्ताईस है और जैसे ही da पचास परसेंट हो जाएगा तो आपका जो है एच आर ए यहाँ पे दस, बीस और तीस परसेंट यहाँ पे हो जाएगा। X class, Y class, Z class city में एक्स क्लास में तीस परसेंट, वाई क्लास में बीस परसेंट, जेड क्लास में दस परसेंट। तो यहाँ पे da जो है एकदम पचास परसेंट के नज़दीक है। तो मैंने जो है एच आर ए यहाँ पे तीस परसेंट मैक्सिमम लिया है एक्स क्लास सिटी का, तो एच आर ए यहाँ पे तीस परसेंट अपन ने ले लिया है। टी पी ए जो होता है वो अठारह सौ प्लस da मिलता है या फिर छत्तीस सौ प्लस da मिलता है। तो यह भी मैंने जो है मैक्सिमम ले लिया है एक्स क्लास सिटी का अड़तीस सौ प्लस अड़तीस सौ के ऊपर जो da लग रहा है, सॉरी छत्तीस सौ और छत्तीस सौ के ऊपर जो da लग रहा है वो, तो ये जो है पाँच हज़ार दो सौ छप्पन रुपये यहाँ से बन जाते हैं। इस प्रकार दोस्तों अभी कोई बंदा अगर ज्वाइन करता है एक्स क्लास सिटी में सीसीटीसी की पोस्ट तो उसको तैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये ग्रॉस सैलरी मिल जाएगी। ये ग्रॉस सैलरी है दोस्तों, हालांकि इसमें डिडक्शन वगैरह भी होते हैं, एनपीएस वगैरह, तो मैंने ग्रॉस के ऊपर ही बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो ग्रॉस सैलरी आपकी तैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इंक्रीमेंट लग जाता है आपका, एक साल बाद की मैं बात कर रहा हूँ, एक साल बाद में आपका इंक्रीमेंट लग जाएगा इक्कीस हज़ार सात सौ से आपका basic हो जाएगा बाईस हज़ार चार सौ। अब दोस्तों यहाँ पे जो है एक साल के अंदर कम से कम da जो होता है, कम से कम मैं मान के चल रहा हूँ छः परसेंट की बढ़ोतरी हो जाती है दो बार में, ये ज़्यादा भी हो सकती है दोस्तों, कहीं कई बार तो जो है पाँच पाँच परसेंट जो है एक ही बार में बढ़ोतरी हो जाती है, लेकिन मैं एवरेज अगर बढ़ोतरी की बात करूँ तो साल में छः परसेंट की बढ़ोतरी तो हो ही जाती है दो बार में da में, तो छः परसेंट की बढ़ोतरी हो जाती है। पीछे मैंने फोर्टी सिक्स परसेंट da माना था, अब जो da बढ़ेगा वो बनेगा फिफ्टी टू परसेंट। तो फिफ्टी टू परसेंट अगर अपन इसका da निकालेंगे तो ग्यारह हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये बनेंगे। इसी प्रकार आपका एच आर ए जो होगा पहले इक्कीस हज़ार सात सौ के ऊपर निकल रहा था, अब निकलेगा बाईस हज़ार चार सौ का तीस परसेंट, तो ये हो गया छः हज़ार सात सौ बीस। और टी पी ए जो है पहले छत्तीस सौ प्लस da निकल रहा था, पहले da forty six percent माना था मैंने, अब da जो है बढ़ के फिफ्टी टू परसेंट हो गया एक साल के बाद में, और तो अब जो है ये पाँच हज़ार चार सौ बहत्तर हो गए। और अब जो है आपकी ग्रोस सैलरी एक छियालीस हज़ार दो सौ चालीस रुपये हो गई। कहने का मतलब पूरी पूरी जो है तीन हज़ार रुपये यहाँ पे आपकी जो है सैलरी बढ़ गई है दोस्तों एक साल के अंदर। और अब जो है इस सैलरी का अगर मैं परसेंटेज निकालता हूँ basic के ऊपर, basic इक्कीस हज़ार सात सौ होते तो ये जो है सैलरी आपकी लगभग तेरह से पंद्रह परसेंट के करीब जो है यहाँ पे बढ़ोतरी हो गई है basic का। और वैसे अगर बात करें सीधा कितनी बढ़ोतरी हुई है तो ये आपने देख लिया तैंतालीस हज़ार के करीब यहाँ बन रहा था और छियालीस हज़ार दो सौ चालीस, तो तीन हज़ार रुपये आपकी सैलरी में सीधी नेट बढ़ोतरी यहाँ पे हो गई है। यानी अगले साल से जो है पर मंथ आपकी जो सैलरी बनेगी वो तीन हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा बनेगी जो पिछले साल बन रही थी।
तो इसमें जो है किसी को ओटी ना एनडीए वगैरह मिल रहा है तो वो भी ऐड कर सकता है। और इसी प्रकार से आप जो है किसी भी सैलरी, किसी भी जो है जैसे कि जिसका basic ज़्यादा होगा तो उनकी जो है सैलरी यहाँ पे रुपीज़ में ज़्यादा बनेगी और उनका डिफरेंस भी यहाँ पे ज़्यादा होगा। अब मैं बात करता हूँ दोस्तों सैलरी जो है डबल कितने साल में हो जाती है लगभग। तो देखिए दोस्तों वैसे तो कोई Confirm नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड अगर मान के चले तो सात से आठ साल में ये सैलरी जो है डबल हो जाती है। यहाँ पे प्लस माइनस वन ईयर आप इसमें मान सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये जो है सैलरी आपकी वो डिपेंड करती है da वगैरह पे। तो कभी जो है da कहीं पाँच छः परसेंट बढ़ जाता है, कभी da थोड़ा कम बढ़ता है, तो उस हिसाब से ये एक दो साल इसको कम ज़्यादा मान सकते हो। बाकी सात से आठ साल में अगर आपको इनिशियल अभी तीस हज़ार सैलरी मिल रही है तो सात से आठ साल में आराम से ये जो है साठ प्लस सैलरी आपको यहाँ पे मिलने लग जाएगी, क्योंकि दोस्तों da हर साल दो, हर साल जो है दो दो बार बढ़ता है और आपका जो है इंक्रीमेंट वगैरह है तो हर साल जो है वो अलाउंस जो है कंपाउंड जो इंटरेस्ट चलता है वैसे बढ़ते रहेंगे और आपकी सैलरी बहुत अच्छी खासी यहाँ पे बन जाएगी। तो ये सब सारी कंप्लीट जानकारी मैंने आपको देने की कोशिश की है दोस्तों यहाँ पे कि आपको जो सैलरी कैसे increase होती है, कितने साल में आपकी सैलरी लगभग डबल हो जाती है। I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ share जरूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कीजिए। Thank you.